दोस्तों, आपको पता ही है कि बिना बारिश के कुछ भी नहीं हो सकता है। यदि समय पर बारिश नहीं होती है तो बड़ी समस्या खड़ी हो जाती है, क्योंकि बारिश से ही किसानों का घर चलता है। आज भी भारत के अंदर अधिकतर लोग खेती पर निर्भर करते हैं और समय पर जब बारिश नहीं होती है तो फसल सूखने लग जाती है और इसकी वजह से काफ़ी बड़ी समस्या होती है, क्योंकि एक किसान के लिए फसल ही सब कुछ होती है। हालांकि भारत के अंदर बारिश को लाने के लिए कई तरह के टोने टोटके प्रचलित हैं। यदि आपके यहाँ पर भी बारिश नहीं हो रही है तो आप इन टोने टोटकों का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे कि बारिश होने के चांस काफ़ी अधिक बढ़ जाते हैं। नंबर वन, शिवलिंग को पानी में डुबोकर रखें। दोस्तों, कुछ जगह पर मान्यता है कि यदि आप शिवलिंग को पानी के अंदर डुबोकर रखते हैं तो उसकी वजह से भी बारिश होती है। यदि आपके यहाँ पर बारिश नहीं हो रही है तो आप यह उपाय कर सकते हैं। शिवलिंग को पानी में डुबोकर रख देना चाहिए। ऐसा करने से बारिश जरूर होगी। यदि आपके यहाँ पर शिवलिंग नहीं है तो आप दूसरा कोई उपाय यूज़ कर सकते हैं जो कि आपको फ़ायदा देता हो। हम आपको यहाँ पर और भी उपाय के बारे में बता रहे हैं। नंबर टू, बारिश के टोटके जीवित इंसान की शवयात्रा। दोस्तों, यदि आपके यहाँ पर बारिश नहीं हो रही है तो ये टोटका भी कर सकते हैं। कुछ जगहों पर जीवित इंसान को अर्थी पर लिटाया जाता है और उसके बाद उसकी शव यात्रा को निकाला जाता है। यदि आप ये करने में सक्षम हैं तो कर सकते हैं। कुछ जगहों पर इस तरह की मान्यताएं मौजूद हैं कि यदि किसी जीवित इंसान की शवयात्रा को निकाला जाता है तो फिर बारिश होने के चांस काफ़ी अधिक बढ़ जाते हैं। नंबर थ्री, बेड़ टोटका से होगी बारिश। पठारी भागों के अंदर यह टोटका काफ़ी अधिक प्रचलित है। इसके बारे में आपको नहीं पता है। असल में इसके अंदर एक प्रकार की अजीब परंपरा होती है। जब किसान खेत के अंदर काम करते हैं तो महिलाएं गाजे बाजे के साथ किसानों पर हमला कर देती हैं और उसके बाद किसानों को बंधक बना लिया जाता है। फिर उनको पकड़कर गांव के अंदर लाया जाता है और फिर दुल्हन की तरह सजाया जाता है, पैसा देकर विदाई की जाती है। माना जाता है कि ऐसा करने से इंद्र देवता काफ़ी अधिक प्रसन्न होते हैं। नंबर फोर, खाली मटके को मंदिर के कैंपस में गाड़ देने का टोटका। दोस्तों, कुछ जगह पर यह भी मान्यता है कि यदि आप मंदिर के कैंपस में खाली मटकों को गाड़ देते हैं तो बारिश को लाया जा सकता है। हालांकि यह टोटका किस तरह से काम करता है इसके बारे में हमें कोई जानकारी नहीं है, लेकिन अक्सर ऐसा होता है। नंबर फाइव, पुरुषों पर पानी फेंकने का टोटका। दोस्तों, इसके अंदर होता ये है कि कुछ पुरुष महिला के वेश में घर के बाहर सो जाते हैं और उसके बाद घर की महिलाएं उन पुरुषों के ऊपर पानी फेंकती हैं। यदि आप ऐसा करते हैं तो यह माना जाता है कि बारिश होगी। हालांकि यह टोटका कितना अधिक कारगर होता है। नंबर सिक्स, गांव में करवाई जाती है होम। दोस्तों, यदि गांव के अंदर बारिश नहीं हो रही है तो ये टोटका काफ़ी अच्छा टोटका है और इससे बढ़िया आपको टोटका नहीं मिल सकता है। इसके लिए सबसे पहले गांव से घी और पैसा को एकत्रित किया जाता है और उसके बाद होम के सामान को लेकर आया जाता है। फिर दो या तीन दिन तक ज्ञानी लोग होम करते हैं। घी को होमा जाता है और ये तरीका काम भी करता है। माना जाता है कि यदि घी को होम दिया जाता है तो बारिश जरूरी ही होती है। सेवन, शमशान के अंदर राबड़ी और रोटी को डालकर आने का टोटका। बारिश यदि नहीं हो रही है तो यह उपाय भी किया जाता है। इसके अंदर होता ये है कि मेढक और मेंढकी की शादी करवाई जाती है। इसके लिए सबसे पहले मेढक और मेढक को तलाश किया जाता है और उसके बाद मेढक मेंढकी को हल्दी और भात लगाया जाता है और दोनों तरफ से लोग बाराती के रूप में आते हैं। गोरखपुर के अंदर इसी तरह की शादी करवाई गई थी। हालांकि यह कितना कारगर होता है इसके बारे में जानकारी नहीं है, लेकिन लोग इन सब चीज़ों पर भरोसा करते हैं। नंबर एट, जंगल के अंदर जाकर बनाई जाती है बाटी। बुंदेलखंड के अंदर इस तरह की मान्यता मौजूद है कि महिलाएं जंगल के अंदर जाकर बाटी बनाती हैं और उसके बाद उस बाटी को महिलाएं अपने पूरे परिवार के साथ खाती हैं। यदि ऐसा किया जाता है तो बारिश होने के चांस काफ़ी अधिक बढ़ जाते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। यदि आपके यहाँ पर बारिश नहीं हो रही है तो आप यह उपाय कर सकते हैं। यह आपके लिए काफ़ी अधिक फायदेमंद होगा। नंबर नाइन, गधे पर दूल्हे को बिठाना। ये भी एक प्रकार का टोटका होता है। यह मध्य प्रदेश के अंदर प्रचलित तरीका है। इसके अंदर होता ये है कि दूल्हे को घोड़े की बजाय गधे पर बैठाया जाता है। इससे पहले गधे को अच्छी तरह से सजाया जाता है, फिर बारात निकाली जाती है और सब लोग मिलकर डांस करते हैं। माना जाता है कि यदि ऐसा किया गया है तो बारिश होगी। इस तरह से अपने आप में यह एक अजीब टोटका है।